नमस्कार आप देख रहे हैं वाराल सच पेसे आज दुनवर की बड़ी खबरे और मुख्य समाचार सभी खबरें सेलेक्टेड बस आपसे रिक्वेस्ट है किरपय वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ सेर जरू करें साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि आपका हरिक लाइक शेर और सब्सक्राइब हमारे लिए बेहत महत्पूर है वहीं पहली बड़ी खबर लेकिन अब अपनी राजनीती चमकाने के लिए विपक्च आपस में भड़ता नजर आ रहा है पच्च मंगाल में विपक्ची दलों कॉंग्रेस और सीपी एम ने सब्तारून तरणमूल कॉंग्रेस को बीजेपी की बी टीम करार देते हुए मुख्यमंत्री ममता बनर जी प आपको बता दें कि मध्यप्रदेश में दीपिका पादुकॉण की मुवी चपाक की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वहीं मुक्यमंत्री कमलनात ने मुवी को राज्ज में टेक्स फ्री कर दिया है इसी के साथ इस पर बहस सुरू हो गई है सीम कमलनात ने कहा कि दीपि संगठन NSUI आगे आया है इस संगठन से जुड़े विवेक तृपाठी ने बताया कि हमारा विरोध सिक्षा संस्थानों में होने वाली इंसा को लेकर है एक बड़ी अविनित्री जे एन्यू चली गई तो उसकी मुवी का विरोध किया जा रहा है ये गलत है इसलिए हम इस म मुवी को फिरी में देख सकते हैं वहीं भोपाल में भी ये मुवी संगीत सिनेमा हॉल में लगने जा रही है जहां पर NSUI कुछ टिकेट फिरी में बाटेगा और मुवी का प्रचार करेगा उधर बीजेपी पार्टी के सदस्य मुवी का विरोध करने में लगे हुए हैं भो जेपी के पूर्व विदायक सुरेंद्र सिहिंग भोपाल की रंग महल टौकीज पर तानाजी मुवी के टिकेट वाटेंगे कायास लगाई जा रहा है कि छपाक मुवी को लेकर आने वाले दिनों में जमकर हंगाम हो सकता है वहीं हैदराबाद में नागरिक्ता कानून NRC औ अपने समर्थकों के साथ हैदराबाद में तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं इस यात्रा में भारी संख्या में लोग मौजूद हैं और सरकार के खिलाप नारेवाजी कर रहे हैं ओवैसी की ये तिरंगा पद्यात्रा मीर आलम इदगा से सास्त्री प्रम तक जाएगी पद् दिल्ली में बीजेपी मुख्यमंत्री के नाम का एलान नहीं करेगी पी-म मोदी के चेहरे पर लड़ेगी चुनाब। दरसल आपको बता दें के दिल्ली में बीजेपी में बीजेपी पार्टी के और से मुख्यमंत्री के नाम का एलान नहीं होगा बीजेपी प्रदान मंत्री मोदी का चेहरा और काम को आगे रख कर बीजेपी बेजने वाली मा के खाते में डायरेक्ट 15,000 रुपए ट्रांसफर क आपको बता दें के आंध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री वाईयस जगन मोहन रेडी ने गुरुवार को राज सरकार की मेत्वकांची योजना अम्मा वोडी की सुरूरात की है इस योजना का उद्देश लाखों गरीब और जरूरत मंद माताओं को उनके बच्चों को सिक् नागरिक्ता कानुन का विरोध करने वाले लोगों पर सरकार ने कराया हमला दरसल आपको बता दें के समाजवदी पार्टी के अध्य अकलेश यदव ने गुरुवार को कहा कि नागरिक्ता संसोधन कानून को लेकर विरोध प्रदसन कर रहीं लोगों पर। बीजेपी सरका पर काम कर रही है वही दिल्ली विदानसवा चुनाब के लिए बीजेपी ने चुनाब समिती की गोस्टना की मनोज तिवारी गोतम गंबीर समेत 15 नेताओं के नाम सामिल दरसल आपको बता दे के दिल्ली विदानसवा चुनाबों के लिए दिल्ली बीजेपी ने चुनाब समि कुल 15 लोगों की समिति में, दिल्ली बीजेपी अध्यच्य मनोस्तिवारी समित, आठ सांसदों के नाम सामिल है। इसके लिए उन्हें अब थाने का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा इस एप के जरीए महलाएं कानूनी साहता ले सकेंगी और साथ ही उन्हें मेडिकल सुविदाएं भी दी जाएंगी इस एप के जरीए महलाएं उन मुद्दों की भी रिपोर्टिंग कर सकती हैं जिनकी इस पैस बोड है आपको बता दें कि पूरी तरह से यह प्राइवेट और इंकिप्डेड होगा इस एप के जरीए यौन पीडित महलाएं फोटो, स्क्रीन सोट, कोई भी डॉक्यमेंट, वीडियो और आडियो सबूत के तौर पर सेव कर सकती हैं इस एप के जरीए पीडितो कानून की मांग पर सुप्रिम कोट का सरकार को नोटिस, दरसल आपको बता दे के देश में जनसंख्या नेंतरन कानून की मांग करने वाली याचिका पर सुप्रिम कोट ने केंदर सरकार को नोटिस जारी किया है, याचिका में कहा गया है कि बढ़ती आबादी के चलते को बुनियादी सुविधाय मोहिया नहीं हो पा रही है। सम्विधान में जनसंख्या नेंतरण के लिए कानून बनाने का आधिकार सरकार को दिया गया है। इसके बावजूद अब तक सरकारें इससे बचती रही है। याचिका करता अश्चिनी उपाध्याय की दलील है कि भा बिन्यादी सुविधाय से भी बंचित होना पड़ रहा है। यह सीधे सीधे सम्मान के साथ जीवन जीने के मौलिक अधिकारों का उलंगन है। आवाधी पर नेंतरण पाने से लोगों के कल्याण के लिए बनी तमाम सरकारी योजनाओं को लागू करना आसान हो जाएगा। इसके बावजूद सरकारे जनसंक्या नेंतरण पर कोई कानून नहीं बनाती है। वहीं लालू प्रसाद यादव के चहेते रेप के आरोपी बिधायक को पार्टी से किया गया बाहर। दरसल आपको बता दे के लालू यादव ने अपने दो पुराने विश्वास पात्रों को पार्टी से बाहर कर दिया है। इसमें से एक बिधायक बलातकार के मामले में फरार चल रहा है। वहीं दूसरा पूरू बिधायक बलातकार के मामले में सजा काट रहा है। इस बात का एलान आरजेटी के प्रदेश अध्यच जगदानन्द सिंग ने किया है। उन्होंने बता दे के जियानियू में प्रदसनकारी छात्रों के बीच अभिनेत्री दीपिका पादुकॉण के पहुंचने पर बाजपा की वरिष्ट नेता और केंद्रे मंत्री इस्मरती इरानी ने उन पर हमला बुला है केंद्रे मंत्री ने एक कारिकरम में कहा कि मैं जानना चाहती कि आखिर वह राजनीतिक रूप से किस से जुड़ी हुई है अभिनेत्री पर हमला बोलते हुए इस्मरती इरानी ने कहा कि जिसने भी ये खबर पड़ी होगी वह ये जानना चाहता होगा कि दीप का प्रदसनकारियों के बीच क्यों गई दरसल इस्मरती इरानी ने आगे क दरसल आपको बता दे के महाराष्ट्य सरकार के एक मंत्री 6 दिनों तक कोप भवन में ही रहे लेकिन तभी बाहर निकले जब उनकी मंग मान ली गई ये मंत्री कॉंग्रेस के विजय वडेटी वार हैं जो कि खुद को मिले मंत्राले से बेहत नाराज थे आपको बता दे के पिछले विदान सवा में विजय बडेटी वार विपक्ष के नेता थे तीन पार्टी वाली ओदव ठाकरे की सरकार आने पर उन्हें भूकंप पुनरविकास नमक भूमी और OBC का मंत्राले दिया गया था लेकिन बडेटी वार इससे नाखुष थे उनकी मांग थी कि उन्हे मदद पुनरविकास मंत्राले भी दिया जाना चाहिए जो कि सिफसेना ने अपने हिस्से में ले लिया था लेकिन आब सिफसेना नेता उदव ठाकरे उनकी बात से सहमत हो गये हैं वहीं टिक्टॉक पर बच्चों का नहीं हो पाएगा सोसन कंपनी ने लिया ये बड़ा फै कई स्वयम से भी संस्थाओं ने आरूप लगाया था कि इस समय सोसल मीडिया पर इस साइट पर बच्चों के साथ मांसिक और यौन सोसल होता है वहीं दिल्ली जीतने के लिए बाजपा को सिर्फ मोदी और सहापर भरोसा केजरिवाल के मुकाबले कोई नहीं दरसल आपको ब बहतर रणनीटी होगी माराष्ट अर्याना और जारखंड में गाज्य भाजपा नेताओं की विफलता के बाद दिल्ली विदानसवा चुनावों में भाजपा के केंद्रे नेताओं को दिल्ली भाजपा में ऐसा कोई भी नेता नहीं दिखता जो मुक्ष मंत्री पर केजरिवाल से पूछेंगे 10 सवाल दरसल आपको बता दे के दिल्ली बीजेपी के प्रमुख मनुष्तिवारी ने कहा कि वह आप सरकार की नाकामी पर मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल से 10 सवाल पूछेंगे और उम्मिद करते हैं कि वह समय से इन सवालों का जव सवालों से बच रहे हैं तिवाली ने मुख्यमंत्री से पूछा कि प्छले 5 साल में उनकी सरकार ने नगरनिगमों की बकाया 20.000 करोड रुपई की रासी क्यों नहीं जारी की उन्हƯंद पकाया here के 5 सवाल दिल्ली करोड के दिल्ली करना Сп 可以 रखbor लेकिन भाजपा उन्हें ऐसा नहीं करने देगी। पश्चिम और दच्ण पंजाब के कई हिस्सों हर्यानार उत्री राजस्थान के कुछ हिस्सों में पाला बढ़ने की संबावना है। दिल्ली और राष्टी राजदानी छेत्र के अधिकान सिस्सों में प्रदूसर मध्यम स्रेडी में रहेगा। ये थी अब तक की बेहाद बड़ी खबर हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी का भी चैनल को सब्सक्राइब करें। और वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ सेर जरू करें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिन जय भारत।